परिचय तनु अपने बगीचे के पौधों में रोज पानी देती है। वह जानती है कि यदि वह ऐसा नहीं करेगी तो पौधे सूख जाएंगे और अंततह मृत हो जाएंगे। लेकिन वह यह जानने के लिए उत्सुख है कि पानी पौधों के मूलों यानि जड़ों से पत्तियों तक कैसे पहुँचता है। इस पार्ट में हम पौधों में जल, पोशक पदार्थों और आहार के परिवहन के बारे में चर्चा करेंगे। उद्देश इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। विभा अपने बगीचे से कुछ खरपतवार साफ करना चाहती है। उसने उन्हें निकालने की कोशिश की लेकिन असफल रही। उसने देखा कि वो धर्ती से द्रटा से जुड़े हुए हैं। उसने अपने माली से मदद के लिए कहा। उसने थोड़ा प्रयास करके उन्हें निकाल दिया। उसने खरपतवार की जड़ों के निचले सिरों की तरफ लगे रेशों की तरफ इशारा किया जिन्होंने मृदा को जकड रखा था। इन रेशों को मूल या जड़ कहते हैं। सभी पौधों में मूल होते हैं। मूल पौधे के शरीर के दूसरे भागों को जल और पोशक पदार्थ प्रदान करने में महत्वण भूमिका निभाते हैं। मूलों में रोम होते हैं। मूल ब्रदा से जल और पोशक पदार्थ इन्ही रोमों की सहायता से अवशोशित करत किसी मूल में जितने अधिक मूल रोम होंगे वह उतना ही अधिक अवशोशन करेगा। जायलम वाहिकाओं के माध्यम से जल और मृदा से अवशोशित घुले हुए पोशक पदार्थों को पादब के पूरे शरीर में ले जाता है। मनुश्यों और जन्तूओं में एक परिसंचरन तंत्र होता है जो भोजन द्वारा अवशोशित पोशक तत्वों को शरीर के विभिन अंगों तक ले जाता है। पादबों में इस कार्य के लिए फ्लोयम होता है। फ्लोयम तने की बाहरी परत परस्थित एक उतक होता है। परिवहन में पत्तियों द्वारा प्रकाश संचलेशन के दौरान तयार की गई शावर्गरा पादब के अन्य भागों तक पहुँचाई जाती है। क्योंकि यह शावर्गरा का परिवहन करता है, इसलिए फ्लोयम में एक चिप-चिपा द्रव होता है। इस पदार्थ को सैप कहते हैं, इसमें घुली हुई शावर्गरा होती है। प्रकाश संसलेशन जैसे मनुश्यों को जीवित रहने के लिए भोजन की जरूरत होती है, उसी तरह पादपों को भी जीवित रहने के लिए भोजन की जरूरत होती है। प्रकाश संसलेशन वह प्रक्रम है जिससे पादप अपने भोजन का निर्मान करते हैं। प्रकाश संस्लेशन शब्द, दो शब्दों, प्रकाश यानी सूर्य का प्रकाश और संस्लेशन यानी तैयार करना से बना है. अधह प्रकाश संस्लेशन का अर्थ हुआ, प्रकाश की सहायता से तैयार करना. इस प्रक्रम में पौधों की पत्तियां सूर्य के प्रकाश का प्र वाशपोत सर्जन सारांज आईए, हमने जू कुछ सीखा है, उसे संक्षेप में दोहराएं मूल यानी जणे, मृदा से पोशक पदार्थ और जल मूल रोमों की सहायता से अवशोशित करती हैं जितने अधिक मूल रोम होंगे, उतना अधिक अवशोशन होगा जायलम वाहिकाओं का तंत्र है, जो जल और घुले हुए पोशक पदार्थों को पोधे के सभी भागों तक ले जाता है प्रकाश संसलेशन वह प्रक्रम है, जिसके माध्यम से पोधे अपना भोजन बनाते हैं पोधों की पत्तियां सूरे के प्रकाश का प्रयोग कार्बन डायोकसाइड और जल से भोजन संसलेशित करने के लिए करती हैं प्रकाश संसलेशन से शावर करा और ओक्सीजन प्राप्त होती है फ्लोयम प्रकास तंस्लेशन द्वारा तैयार शावर करा को पौधे के सभी भागों तक ले जाता है फ्लोयम एक चिपचिपा द्रव होता है जिसे सैप कहते हैं और इसमें घुली हुई शावर करा होती है वाशपोत सरजन वह प्रक्रम है जिसमें जल पौधों की पत्तियों और तनों से वाशपी कृत होकर वायू मंडल में चला जाता है